आज की वीडियो में हम पुनरावृत्ति करेंगे हिंदी व्याकरण के पाठ लिंग की। तो सबसे पहले देखते हैं कि लिंग के कितने प्रकार होते हैं। हिंदी में लिंग के दो प्रकार होते हैं। पहला पुल्लिंग। पुल्लिंग मतलब जिससे पुरुष जाति का बोध हो, और दूसरा स्त्रीलिंग। स्त्रीलिंग जिससे स्त्री जाति का बोध हो। पुल्लिंग मतलब जिससे पुरुष जाति का बोध हो और स्त्रीलिंग जिससे स्त्री जाति का बोध हो। अब सबसे पहले देखते हैं कि पुल्लिंग कहते किसे हैं। संज्ञा के जिस रूप से पुरुष जाति का पता चले उसे पुल्लिंग कहते हैं। जैसे कुत्ता, बालक, खटमल, पिता, राजा, घोड़ा, बंदर, हंस, बकरा, लड़का, मकान, फूल, नाटक इत्यादि। और स्त्रीलिंग किसे कहते हैं? तो संज्ञा के जिस रूप से स्त्री जाति का पता चले, संज्ञा के जिस रूप से स्त्री जाति का पता चले उसे स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे माता, रानी, घोड़ी, कुतिया, बंदरिया, हंसिनी, लड़की, बकरी, सुई, कुर्सी इत्यादि। आगे देखते हैं, अ या आ पुल्लिंग शब्दों को ई कर देने से स्त्रीलिंग हो जाते हैं। मतलब जिन शब्दों का अंत अ या आद की ध्वनि से होता हो उनकी मात्रा बदल लेने से स्त्रीलिंग में परिवर्तित हो जाते हैं। जैसे गूंगा, गूंगी, गूंगा का हो गया हमारा गूंगी, गधा, गधी, देव, देवी। और कुछ शब्दों का स्त्रीलिंग बिल्कुल भिन्न होता है, जैसे राजा, रानी, सम्राट, सम्राज्ञी, पिता, माता, भाई, बहन, वर, वधू और पति का पत्नी। आ या अ या आ पुल्लिंग शब्दों को ईया कर देने से भी वे स्त्रीलिंग हो जाते हैं। जो आ की ध्वनि है उसे अगर हम ईया में परिवर्तित कर दें तो उससे भी स्त्रीलिंग बनता है। जैसे लोटा, इसकी आ की ध्वनि है, हमने बदल दिया ईया में, लुटिया, बंदरिया, बुढ़िया इत्यादि।